नमस्कार दोस्तों, Subscribe कीजिए स्मार्ट हेल्थ टिप्स को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले पाने के लिए।
हेलो फ्रेंड्स, आज के हमारे स्टूडियो में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है कि MCP क्या है। आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि MCP क्या है और MCP के क्या फ़ायदे होते हैं। तो चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले MCP का फुल फॉर्म जान लेते हैं। MCP का फुल फॉर्म होता है माइक्रो क्रेडिट प्लान, हिंदी में कहा जाता है सूक्ष्म ऋण योजना। सबसे पहले MCP की परिभाषा पर दृष्टि डालते हैं दोस्तों। MCP की परिभाषा है समूह के सभी सदस्य मिलकर चर्चा करके अपने अवसर एवं उनके परिवार की स्थितियों एवं नेतृत्व पर चर्चा करके उनके विकास के लिए योजना तैयार करके मिली हुई आर्थिक सहायता से गरीबी को एक प्लान के रूप में लाने वाली योजना को सूक्ष्म ऋण योजना कहते हैं। दोस्तों, ये तो हुए सूक्ष्म ऋण योजना की परिभाषा। अब जान लेते हैं सूक्ष्म ऋण योजना करने के फ़ायदे क्या हैं। सूक्ष्म ऋण योजना के फ़ायदे निम्न हैं दोस्तों। उसमें पहला है कौन गरीब कौन अति गरीब, इनके बारे में पता चलता है। सदस्यों की आर्थिक स्थिति का पता चलता है। उधार सही तरीके से उपयोग करते हैं, सही तरीके से वापस करते हैं। समूह की निधि बढ़ती है, योग्य लोगों को उधार देते हैं, समूह पर विश्वास बढ़ता है। फिजूल खर्च को जानकर उनको कम कर बचत करने की सुविधा होती है। आने वाले मार्ग जानकर नए समूह और सदस्यों के बीच करारनामा कार्यक्रम के लिए धैर्य रखना है। काम के लिए दूसरों से उधार लिए बिना स्वयं के अपने आप परिवार पोषण योजना कर लेती है। ये तो हुए सूक्ष्म ऋण योजना के फायदे। अब बात करते हैं सूक्ष्म ऋण योजना की सात सीढ़ियों की, जिसमें से पहला है समूह का समग्र समाचार, सदस्यों की परिवार का समग्र समाचार, सदस्यों की परिवार की आय व्यय, पूंजी योजना, पूंजीगत प्रणाली, पहली बार ऋण लेने वाले सदस्यों का विवरण, दूसरी बार ऋण लेने वाले सदस्यों का विवरण, सातवां है भागीदारी करारनामा। ये तो हुए सूक्ष्म ऋण योजना की सात सीढ़ियाँ। दोस्तों, अब बात करते हैं सूक्ष्म ऋण योजना प्राप्त करने वाले समूह की योग्यता की, जो इस प्रकार से है। पहला है गरीब महिलाओं का एक समूह होना चाहिए। समूह कम से कम छह महीने पूरा होकर साप्ताहिक बैठक करते हुए रहना चाहिए। तीसरा है समूह के सूत्र का पालन करना चाहिए। ग्राम संगठन में सदस्यता पाए हुए होना चाहिए। पुस्तक संचालन सही तरीके से होना चाहिए।
समूह नियमों का पालन करते हुए रहना चाहिए। बैंक में लेन देन करते रहना चाहिए। सभी सदस्य प्रशिक्षण लिए हुए होना चाहिए। समूह से लिए गए उधार बकाया नहीं रखना चाहिए। अध्यक्ष सचिव ग्राम संगठन में मासिक प्रतिवेदन लेकर जाना चाहिए। सभी सदस्यों के आर्थिक लेन देन बैंक में ही चलना चाहिए। दोस्तों आज की वीडियो में हमने आपको बताया कि सूक्ष्म ऋण योजना की परिभाषा क्या है, सूक्ष्म ऋण योजना के फायदे क्या है, सूक्ष्म ऋण योजना की सात सीढ़ियाँ कौन सी है, सूक्ष्म ऋण योजना प्राप्त करने वाले समूह की योग्यता कौन सी होनी चाहिए। फिर मिलेंगे ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय बिहान। दोस्तों आपको हमारा यह वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए।